दोस्तों बीएचयू के admission के अपडेट लेके आया हूं इस वीडियो में। बहुत खुशी की खबर है कि अगला साल तो आने वाला है, उसके साथ साथ फॉर्म का भी सौगात लाने वाला है। तो kashi hindu vishwavidyalay दो की देश की नहीं एशिया का लार्जेस्ट रेजिडेंशियल university है। इसमें फॉर्म कब निकलेगा, अभी क्या admission के अपडेट है, पूरी जानकारी इस छोटी सी वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा देख के जरूर जाइएगा। सबसे पहले जान लेते हैं कि अभी का अपडेट क्या है, उसके बाद 2024 के फॉर्म के अपडेट जानेंगे। पहले अभी का इस महीने के क्या अपडेट है, उसके बाद अगले साल का अपडेट। तो चलिए पहले इस महीने का अपडेट में देखिएगा तो सिविल सर्विस कोचिंग का जो टेस्ट हुआ था उसका मार्क्स वाइज रिजल्ट आ गया है, कैटेगरी वाइज भी रिजल्ट आ गया है। मार्क्स वाइज रिजल्ट देखना है कि किसका कितना मार्क्स है, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको मार्क्स यहां नजर आएंगे, जैसे राजू मोंडावल है 189, सूरज कुमार गौतम 163, गौरव सिंह 160, सूर्य प्रकाश चंदन 160। ये जो नंबर है ये 300 नंबर में से है। जैसे आप देखेंगे कि पैटर्न जो entrance एग्जामिनेशन के हुआ था उसमें 300 मार्क्स के हुए थे, हर एक क्वेश्चंस का 3 मार्क्स मिले थे, यानी 100 क्वेश्चंस का था 3 मार्क्स मिले थे और एक मार्क्स डिटेक्ट किए कर लिए गए थे इनकरेक्ट का। तो कहने का मतलब है कि 3 टाइम्स आपका मार्क्स मिला और एक आपका डिडक्ट कर लिया गया। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपका निगेटिव मार्किंग है। तो इन 300 में से इन बच्चों ने इतने इतने नंबर लाए, जो कि काफ़ी बहुत ही ज़्यादा है। ये 14 पेज का लिस्ट है, आप देख सकते हैं, एक एक करके लिस्ट देख सकते हैं। जिनका 9 नंबर है, जिनका माइनस में भी नंबर है ना, उनका भी जिक्र किया गया है। जैसे मैं दिखा देता हूं, जिनका माइनस में नंबर है उनका भी यहाँ पे जिक्र किया गया। तो ये 14 पेज का जो लिस्ट है इसमें आप देख सकते हैं किसका कितना नंबर आया है। पहली बात हो गई। दूसरी बात, ये जो entrance एग्जामिनेशंस हुई थी इसमें साफ साफ ली गई थी कि जो सीटें हैं पहले एससी का पूरा किया जाएगा, उसके बाद ओबीसी का। अगर एससी कैंडिडेट्स नहीं आएंगे तो उसमें ओबीसी का फिल किया जाएगा। इसमें साफ साफ कैटेगरी में ये साफ साफ मेंशन था। यहाँ टोटल सीट्स 100 था, तो ये साफ साफ यहाँ पे लिख दिया था कैटेगरी वाइज। ओबीसी के लिए भी ये exam था और एससी के शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए। तो कहने का मतलब है कि यहाँ साफ साफ लिखा है schedule caste and other backward caste, ST की इसमें बात ही नहीं की गई है, राइट। तो शेड्यूल कास्ट एंड ओबीसी ये दो ही कैटेगरी के लिए ये फॉर्म निकला था। अब बात कर लेते हैं अगला अपडेट। अगला अपडेट है कि पीएचडी का जो टेस्ट हुआ था, एनटीए ने लिया था, इसमें टेस्ट के बाद अभी बीएचयू के फॉर्म भरे जा रहे हैं 27 दिसंबर तक। तो इसी महीने में 27 दिसंबर तक फॉर्म भरे जा रहे हैं बीएचयू के पीएचडी के लिए। तो बहुत सारे बच्चे अभी जानते होंगे कि बीएचयू का तो admission का सीजन खत्म हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, पीएचडी का अभी भी admission का सिलसिला जारी है और लास्ट डेट सबमिशन का 27 दिसंबर है। तो बीएचयू में 2023 का admission की प्रक्रिया अभी भी चल रही है।
और ये जो फ्री कोचिंग है इसकी प्रक्रिया तो अभी आगे भी चलेगी। तो कहने का मतलब ये दो अपडेट है, उसके बाद अपडेट ये स्कूल का बता देते हैं। ये देखिए स्कूल जो है आप देख सकते हैं कि ये मार्च में लास्ट डेट था, यानी फरवरी में आपका देखिए last date for online submission application form school का 30 मार्च था। एक मार्च का फॉर्म निकल गए थे, तो एक मार्च से लेकर 30 मार्च तक भरे गए थे, यानी फरवरी के लास्ट में आपका फॉर्म स्कूल के निकल सकते हैं। या आप लास्ट देखिए 30 मार्च है, तो फरवरी के लास्ट वीक में आपका स्कूल के स्कूल जैसे दो स्कूल है, central Hindu schools boys, central Hindu schools girls, दोनों के जो फॉर्म है वो एक मार्च से फॉर्म भरे गए थे। आप देख सकते हैं यहाँ English वाले पे मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए 25 फरवरी से फॉर्म अवेलेबल हो गए थे और 30 मार्च तक भरे गए थे, तो फरवरी के लास्ट वीक में आपका फॉर्म निकल जाता है। तो इतना तो आइडिया लग गया। इसमें एलकेजी है, नर्सरी है, क्लास फर्स्ट है, सिक्स है, उसी तरह आपका नाइन्थ है, एलेवेंथ है। नाइन्थ एलेवेंथ का दिखाना है उसका भी देख लेते हैं। चलिए बुलेटिन्स English वाला देख लेते हैं। यहाँ English वाला खोला तो यहाँ देखिए 25 फरवरी के फॉर्म निकल चुका था। तो कहने का मतलब है कि फरवरी के लास्ट वीक में स्कूल के फॉर्म निकलते हैं, ये आपको पता चल गया। अब यूजी पीजी के बात कर लेते हैं, फटाफट बात कर लेते हैं, ज़्यादा देर नहीं लगाते हैं। तो देखिए सीयूटी यूजी और सीयूटी पीजी दो टेस्ट होते हैं जो कि एनटीए टेस्ट करवाता है, और सीयूटी यूजी के टेस्ट के बेसिस पे बीएचयू में यूजी में admission होता है, और सीयूटी पीजी के टेस्ट के स्कोर पे बीएचयू में पीजी का स्कोर मैंने पीजी में admission होता है। तो पीजी के फॉर्म 25 दिसंबर के आसपास निकलने वाले हैं, ये तो मीडिया में छप चुकी है क्योंकि मार्च में ही इसके exam है। जब शेड्यूल देखेंगे तो सीयूटी पीजी का 11 मार्च से exam है, तो 11 मार्च से है तो ये दिसंबर में फॉर्म निकलने की पूरी पूरी आशंका है और आशा है। और ऐसे मीडिया के रिपोर्ट भी छपी थी कि 25 जो अपना दिसंबर है क्रिसमस, इसके आसपास फॉर्म निकल जाएंगे। तो मार्च वाले जो पीजी वाला जो टेस्ट होगा इसके जल्दी निकल रहे हैं, तो पीजी में admission लेने वाले बीएचयू में आप लोग बिल्कुल सतर्क हो जाइए और तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके पास तो ये साल तो खत्म हो गया, सिर्फ जनवरी फरवरी बचा हुआ है और मार्च में आपका exam ही है। तो दो महीने में आपको तैयारी करनी है। इसीलिए मैं कहता हूं कि हमारे चैनल पे अपडेट रहिएगा, नहीं तो आपका छूट जाएगा, तो बाद में दोष मत दिलवाइएगा कि आपने पहले इन्फॉर्म नहीं किया। ठीक है, मेरी आशा रहती है कि आपकी अच्छी तैयारी हो, अच्छे से फॉर्म भरे और आपके admission स्मूथली हो जाए। अब बात कर लेते हैं यूजी की। यूजी 15 मई से लेकर 31 मई तक शेड्यूल है, तो इसका फॉर्म जो है वो कब निकल सकता है? तो आप समझ लीजिए कि फरवरी के लास्ट वीक में फॉर्म निकलने की आशा है, आशा है, क्योंकि मार्च और अप्रैल आपको पूरा मिलेगा तैयारी करने के लिए। तो फरवरी के लास्ट में नीट का भी फॉर्म निकलने की आशाएं हैं और सीयूटी यूजी का भी फॉर्म फरवरी के लास्ट में निकलने की आशा है, और सीएचएस जो स्कूल्स है, central Hindu schools girls and boys, इसका भी आशाएं हैं कि फॉर्म निकल जाएगा। कब फॉर्म निकल जाएगा? फरवरी के लास्ट वीक में। तो फरवरी के लास्ट वीक सीयूटी यूजी, स्कूल के Class 6, एलकेजी, नर्सरी सभी का, और आपके Class 9th का भी, 11th arts, commerce and science का भी। और इसके साथ साथ स्पेशल कोर्स ऑफ स्टडीज़ भी मार्च अप्रैल में फॉर्म निकल जाएगा। पीएचडी का तो लेट थोड़ा होता है क्योंकि अक्टूबर नवंबर तक खींचता है पीएचडी का admission. और मतलब मोटा मोटी चीज़ें पता चल गई। बाकी एमबीए का फॉर्म निकला हुआ है 2024 का, ये तो आप वेबसाइट पे भी पता कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। और भी डिटेल में मैं वीडियो आई बटन पे और एंड स्क्रीन पे छोड़ के जाऊंगा, उसको जरूर देख लीजिएगा कि kashi hindu vishwavidyalay में फॉर्म कैसे आता है, क्या admission प्रक्रिया होती है, सबका वीडियो मैं बना लू, बना चुका हूं और आगे भी और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाने वाला हूं आपके फायदे के लिए, आपके हित के लिए, देश के हित के लिए, आपके परिवार के हित के लिए, हम सभी के हित के लिए। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा फेसबुक और व्हाट्सएप में।